अच्छा, तो ऑथेंटिकेशन बेसिकली आपकी एप्लीकेशन में एज अ प्रोटेक्शन यूज़ हो रही होती है। आ, किसी भी राउट को प्रोटेक्ट करने के लिए, किसी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए, किसी स्पेसिफिक डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ऑथेंटिकेशन बेसिकली एक चेक होता है जिसमें हम यूज़र के लिए मतलब रखते हैं कि आ, कोई भी यूज़र है जो कि किसी भी चीज़ को एक्सेस करना चाह रहा है तो हम पहले ये चेक करें कि उसको उस डेटा का एक्सेस है भी कि नहीं है, ठीक है। और अगर उस डेटा का एक्सेस है तो फिर उसे वो डेटा प्रोवाइड किया जाए, वरना फिर उसको वो नहीं किया जाए। तो ये सिक्योरिटी चेक्स होते हैं बेसिकली आपकी एप्लीकेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए हैकर्स से और बाकी लोग डिफरेंट उससे। तो अच्छा, अब ऑथेंटिकेशन जो हमारी node की ऐप में होती है, बेसिकली अगर आप इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दो कि जो हम अभी हम लोग काम कर रहे हैं node के ऊपर, अभी हम लोग server साइड रेंडरिंग से रिलेटेड काम कर रहे हैं सारा ना, कि हमने ई js के राउट्स बनाए थे और ई js के राउट्स के ऊपर काम कर रहे थे। अगर आप सिंपली server साइड रेंडरिंग के ऊपर काम कर रहे हो और रिएक्ट की एप्लीकेशन अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो तब फिर आपके पास जो node की या जो एक्सप्रेस की एप्लीकेशन है उसमें ऑथेंटिकेशन जो है वो सेशन बेस्ड हो सकती है, ठीक है। सेशन बेस्ड का मतलब क्या होता है कि server के ऊपर सेशंस बनते हैं। सेशन का मतलब होता है कि एक डिफरेंट डेटा क्रिएट होता है जो कि परमानेंट डेटा नहीं होता हमारा, जो कि समझ लो कि क्या कहते हैं टेम्प्रेरी डेटा होता है, जिसके अंदर बेसिकली हम यूज़र की इंफॉर्मेशन, जो भी यूज़र लॉगिन होते हैं उसकी इंफॉर्मेशन server के ऊपर ही स्टोर कर रहे होते हैं, ठीक है। वो डेटा जब डिलीट हो जाता है तो यूज़र को दोबारा से लॉगिन करना पड़ता है। लेकिन अगर आप क्लाइंट साइड रेंडरिंग कर रहे हो, ठीक है, यानी कि रिएक्ट वगैरह की कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो या फ्रंट एंड कोई भी फ्रेमवर्क अगर आप यूज़ कर रहे हो, तो उसमें ज़्यादातर फिर अब सेशंस के ऊपर काम नहीं किया जाता। अब कोशिश की जाती है कि JWTs वगैरह इस तरह की जो चीज़ें हैं उस पर काम किया जाए, टोकन बेस्ड ऑथेंटिकेशन पे काम किया जाए। एक सेशन बेस्ड ऑथेंटिकेशन होती है और एक टोकन बेस्ड ऑथेंटिकेशन होती है। तो सेशन बेस्ड ऑथेंटिकेशन के अंदर मैंने बता दिया आपको कि टेम्प्रेरी डेटा क्रिएट होता है, टेम्प्रेरी सेशंस क्रिएट होते हैं और उनकी बेस पे ऑथेंटिकेशन होती है कि ये यूज़र ऑथेंटिकेटेड है या नहीं है, ठीक है। और टोकन बेस्ड ऑथेंटिकेशन के अंदर क्या होता है कि हम एक टोकन जनरेट कर देते हैं और वो टोकन हम यूज़र को दे देते हैं। अब जितनी बार भी यूज़र हमारे पास रिक्वेस्ट करेगा उसको वो टोकन हमें वापस भेजना पड़ेगा और उस टोकन की बेस के ऊपर हम वेरीफाई करेंगे कि यूज़र जो है वो वैलिड है या नहीं है। सही है, बात समझ में आ रही है?
फॉर एग्जांपल जैसे कि आप लोग मूवीज़ वगैरह में देखते हो अक्सर कि जो एजेंट्स होते हैं उनको उनका एक सिक्योरिटी कोड दे दिया जाता है, ठीक है। उनको कोड पता होता है, उनको उनकी ऑथेंटिकेशन के लिए, उनकी ऑथराइजेशन के लिए उनसे उनसे कोड पूछते हैं कि बताओ भाई कोड क्या है, ठीक है। अगर वो कोड बता देगा, ठीक है, तब मतलब उसको एंट्री वगैरह मिलती है जो भी है, ठीक है। और अगर वो कोड उसको नहीं पता तो फिर नहीं इंटरटेन किया जाता उसे, सही ना। तो उसी तरह के काम जो है वो कुछ होता है यहाँ पे। तो इससे पहले हम लोग node में पढ़ाते थे ज़्यादातर सेशन बेस्ड ऑथेंटिकेशन, लेकिन अब ज़्यादातर JWT यूज़ हो रही है। तो मैं चाह रहा हूँ कि आज हम लोग JWT के ऊपर ही काम करें, जेसन web टोकन के ज़रिए वो करें, क्योंकि अब आगे जाके जो अब हम रिएक्ट की एप्लीकेशन पे काम करेंगे तो उसमें भी JWT ही हमें इम्प्लीमेंट करने पड़ेंगे। तो JWT को ही आ, के बेस के ऊपर ही हम ऑथेंटिकेशन देखेंगे, सही है। अच्छा, अब ऑथेंटिकेशन बेसिकली बनाने से पहले अगर आप server साइड डेवलपर हो तो आपको एक टूल लाजमी क्या कहते हैं उसके ऊपर काम आना चाहिए। उस टूल जो है वो बेसिकली टूल जो है वो आपकी एप्लीकेशन की जितनी भी APIs होती हैं जो भी आप बनाओगे उन APIs को टेस्ट करने के लिए होता है कि ये ठीक काम कर रही है या नहीं काम कर रही है, ठीक है। इसका नाम होता है पोस्टमैन, ठीक है। पोस्टमैन हम पहले देख लेते हैं, पोस्टमैन को डाउनलोड कर लेते हैं। हमारे पास पोस्टमैन है कि नहीं है देख लेते हैं। इसमें पोस्टमैन ऑलरेडी है, मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। पोस्टमैन आप सिंपली गूगल पे लिखेंगे, डाउनलोड करेंगे और जैसे इंस्टॉल करते हैं वैसे ही पोस्टमैन को आप इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। ये आ गई इसकी वेबसाइट, डाउनलोड करेंगे, फ्री है, ओपन सोर्स है, ठीक है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। मेरे ख्याल से ओपन सोर्स शायद नहीं है, लेकिन ये है कि फ्री वर्जन के अंदर ऑलमोस्ट तमाम चीज़ें आपको इसकी मिल जाती हैं। तो पोस्टमैन मैं अपने पास ओपन कर लेता हूँ। इस पोस्टमैन के ज़रिए आप रिक्वेस्ट कर सकते हो, रिक्वेस्ट करके फिर क्या कहते हैं चेक कर सकते हो कि आपके पास क्या रिस्पॉन्स आ रहा है किसी भी रिक्वेस्ट का, ठीक है। मतलब ये है कि अगर आपके पास, अगर आप node वगैरह पे काम कर रहे हो या फ्रंट एंड पे कहीं पे भी काम कर रहे हो तो जैसे बैक एंड के ऊपर, तो बैक एंड वालों को फ्रंट एंड का एक्सेस हर बार नहीं होता, ठीक है। यानी ज़ाहिर सी बात है जब वो APIs बना रहे होते हैं उस टाइम पे फ्रंट एंड बना नहीं होता, बन रहा होता है। तो अब अगर फ्रंट एंड बना ही नहीं है तो वो अपनी APIs को चेक कैसे करेंगे, टेस्ट कैसे करेंगे, उस पर हिट कैसे करेंगे, तो उसके लिए ये टूल होता है, ठीक है। इसके, इस टूल के ज़रिए जो है वो आप रिक्वेस्ट को, किसी भी रिक्वेस्ट को अपने चेक कर सकते हो, देख सकते हो। अच्छा, अब इसके अंदर जो हमारे पास लास्ट क्लास के अंदर जो हमने काम किया था उसमें ही अगर देखा जाए, अभी हमारे पास फॉर्म है, टू do वगैरह इस तरह की चीज़ें हैं, ठीक है। अगर जैसे अभी अगर हम सिंपल APIs पे काम करेंगे तो अभी हमें व्यूज़ की तो ज़रूरत नहीं है, व्यूज़ बनाने की EJS वगैरह के, ठीक है। हम डायरेक्टली रेस्ट APIs के ज़रिए अपनी APIs को टेस्ट कर सकते हैं। रेस्ट APIs के अंदर क्या होता है, बेसिकली आपके पास कोई भी जो डेटा आ रहा होता है वो किसी फॉर्म से सबमिट होके नहीं आ रहा होता, वो आप जेसन फॉर्म के अंदर अपना डेटा भेजते हो और जेसन फॉर्म के अंदर ही आप रिस्पॉन्स भी करवाते हो। अच्छा, तो ये व्यूज़ की तो हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें राउट्स की ज़रूरत भी पड़ेगी, हमें कंट्रोलर्स की ज़रूरत भी पड़ेगी, ठीक है। तो राउट्स के अंदर जल्दी से हम लोग एक राउट के लिए फ़ाइल बना लेते हैं। ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड जितना भी काम हम करना चाह रहे हैं हम ऑथ के नाम से राउट बना सकते हैं ना। ऑथ डॉट जे एस के नाम से हमने बना ली फ़ाइल, ठीक है। अब इसके अंदर हमें क्या-क्या रखना पड़ेगा, पहले मैं जल्दी से इस टू डूज राउट्स पे जाता हूँ, इसको कॉपी करके यहाँ पे रख लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या-क्या चाहिए सबसे पहले तो एक आ गया हमारे पास स्लैश, ठीक है। अब हमें बेसिकली वैसे देखा जाए तो अगर आप आ, server साइड रेंडरिंग पे काम कर रहे हो तो आपको गेट की राउट्स भी बनाने पड़ते हैं ना लॉगिन के लिए, ताकि जिसमें लॉगिन का पेज गेट होगा। लेकिन अगर आप रिएक्ट पे काम कर रहे हो तो फिर आपकी वो वाली जो राउटिंग चल रही होगी व्यूज़ वाली, वो तो आपकी रिएक्ट से ही चल रही होगी, जो हमने रिएक्ट राउटर पे देखा था। जब वो स्लैश लॉगिन के पेज पे आएगा तो उसके बाद लॉगिन का पेज आ जाएगा, ठीक है। तो वो वाली राउटिंग तो अब हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ पोस्ट के राउट्स बनाने पड़ेंगे लॉगिन के लिए भी और साइन अप के लिए भी, ठीक है। तो पोस्ट के ऊपर बना लेते हैं हम स्लैश लॉगिन, ठीक है। ये चीज़ अभी हमारी हट जाएगी और इसी तरीके से पोस्ट के लिए हम बना लेते हैं एक और साइन अप। ये जो कंट्रोलर्स हमने बनाए थे टू डू कंट्रोलर, इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसकी जगह पे हमें क्या चाहिए होगा, हमें अपना ऑथ कंट्रोलर चाहिए होगा। तो हम जल्दी से कंट्रोलर्स के अंदर भी एक ऑथ की फ़ाइल बना लेते हैं, ऑथ डॉट जे एस, ठीक है। और ये जो हमारे पास आ, बाकी चीज़ें थी इस इनमें से किसी भी चीज़ की अभी नीड नहीं है हमारे पास, टू डू डॉट जे एस की भी नीड नहीं है। हम ऑथ डॉट जे एस ओपन रखते हैं अपने पास और ऑथ डॉट जे एस कंट्रोलर्स में से, राउट्स में से और कंट्रोलर्स में से, ठीक है। पहले हम जो काम कर रहे थे, हम लोगों ने एरे के अंदर काम किया था, है ना, टू डूज़ वगैरह अपने सारे एरे के अंदर स्टोर करवाए थे। अब यहाँ पे जब आप लॉगिन करोगे ना तो आपका बार बार server रीलोड होगा, तो आपको हर बार लॉगिन करना पड़ेगा, क्योंकि यूज़र का डेटा तो आपका जाता रहेगा, है ना। जितने भी आपने पहले यूज़र क्रिएट किए थे वो सारे चले जाएंगे। तो इसके लिए हम एक काम करते हैं कि हम एक टेम्प्रेरी डेटाबेस बना लेते हैं अपनी आ, क्या कहते हैं इसी node की एप्लीकेशन के अंदर, जो कि बेसिकली क्या काम कर रहा होगा, हमारी आ, कोई भी यूज़र जो हमारा साइन अप हो रहा है उसको लोकल फाइल के अंदर स्टोर कर रहा होगा, ठीक है, ताकि जितनी बार भी हमारा server रीलोड हो हमारे वो जो पुराने यूज़र्स हैं वो रिमूव ना हो सकें, ठीक है। उसके लिए हम जल्दी से काम करते हैं कि मैं अपने पास यहाँ पे एक नई डायरेक्टरी बना बना रहा हूँ और इस डायरेक्टरी का नाम मैं फ़िलहाल डेटा रख देता हूँ और डेटा के अंदर मैं एक जेसन फाइल क्रिएट कर लेता हूँ।
ठीक है भाई, इस यूज़र्स डॉट जेसन की फ़ाइल के अंदर हमारे पास क्या होगा, जितने भी यूज़र्स आ रहे होंगे वो सारे के सारे हम यहाँ पे स्टोर करा रहे होंगे। इसमें अभी फ़िलहाल मैं एम्प्टी एरे सेट कर देता हूँ, ठीक है, इस फाइल के अंदर। अच्छा, ये हमने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जल्दी से आ, अच्छा, यहाँ पे जो कंट्रोलर्स बनेंगे ना हमारे पास, लॉगिन और साइन अप के नाम से नहीं बनेंगे। बेसिकली यहाँ पे एक्चुअली जो काम आप कर रहे होते हो साइन अप के पीछे, आप उस नाम से अपना यूज़र क्रिएट करते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अपने जो फंक्शन बनाओगे उस फंक्शन का नाम साइन अप नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे फंक्शन का नाम होगा क्रिएट यूज़र, ठीक है। ईमेल, पासवर्ड, यूज़र नेम भी रख सकते हैं, अभी के लिए काम करते हैं, यूज़र नेम को छोड़ देते हैं, जाने देते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या काम हो रहा होगा, ये जो ईमेल पासवर्ड हमने लिए हैं हम क्या करवाएंगे, इसको डेटाबेस में अपने स्टोर करवाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब डेटाबेस मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को बताया था कि हम हमने मॉडल के ऊपर अभी काम नहीं किया। डेटाबेस से जितनी भी काम कर रहे होते हैं हम वो सारा कब करते हैं, कैसे करते हैं, मॉडल्स के ज़रिए कर रहे होते हैं ना, डेटा से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी हमारी। तो हम एक काम करते हैं कि जल्दी से जो हमारे मॉडल्स का जो फोल्डर है इसके अंदर हम क्या कर लेते हैं, एक फ़ाइल बनाते हैं, न्यू फाइल। किस नाम से बनेगी मॉडल में फ़ाइल, यूज़र्स के नाम से बनेगी, लेकिन यूज़र्स नहीं होगा, ये होगा यूज़र, ठीक है, क्योंकि डेटाबेस हमेशा सिंगल एंटिटी की बात करता है हमेशा, ठीक है। तो इसको हम करेंगे यूज़र डॉट js के सिंगल यूज़र से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी ये हैंडल कर रहा होगा, ठीक है। अच्छा, जैसे कि हमने यहाँ पे बनाया था क्रिएट यूज़र का एक फंक्शन, वैसे ही ये जो यूज़र डॉट js है ये भी एक क्रिएट यूज़र कर रहा होगा, लेकिन ये क्या करेगा, ये डेटाबेस में स्टोर कर रहा होगा, ठीक है। अच्छा, अब इसी डेटाबेस वाली फ़ाइल के अंदर मुझे कुछ हेल्पर फंक्शंस रिक्वायर्ड हैं। हेल्पर फंक्शंस किस चीज़ के लिए, जो कि मेरी जो यूज़र डॉट जेसन वाली फ़ाइल है उसमें से डेटा को रीड कर रहे होंगे और राइट कर रहे होंगे उसमें, ठीक है। तो डेटा और को रीड करना फ़ाइल के अंदर से और राइट करना, ये दोनों चीज़ें मैंने आपको सिखाई थी। अच्छा, ये क्योंकि हेल्पर फंक्शंस हैं किसी और फाइल के अंदर मुझे रिक्वायर्ड नहीं होंगे, इसलिए मैं इन फंक्शंस को एक्सपोर्ट नहीं करवाऊंगा। एक हो गया हमारा रीड डेटा का फंक्शन और दूसरा राइट डेटा, ठीक है। अच्छा, अब ये जो रीड डेटा या राइट डेटा है, इसके लिए इससे पहले हमें एक चीज़ और भी करनी पड़ेगी, वो ये करनी पड़ेगी कि हमें ये पता करना पड़ेगा यहाँ पे कि हमारी जो एक्चुअल जेसन फाइल है जिसके अंदर हमने काम करवाना है उस फाइल की पाथ क्या बन रही है, ठीक है। तो एक काम ये करते हैं कि पहले पाथ बनाने के लिए पाथ का जो हमारे पास मॉड्यूल होता है उसको रिक्वायर कर लेते हैं। जेसन फाइल पाथ हमारी कैसे बनेगी, पाथ का फंक्शन हम कॉल करेंगे path dot join process dot C W D, और अब आएगा हमारे पास डेटा, स्लैश लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और डेटा के अंदर, ठीक है भाई, ये हमारी फाइल का पाथ बन गया। अच्छा, अब यही फाइल का जो पाथ है इसका कांस्टेंट ये दोनों फंक्शंस अपने अंदर यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है इसको। अब फॉर एग्जांपल अगर हमने डेटा को रीड करवाना है तो डेटा को रीड करवाने के लिए पहले हमें मॉड्यूल कौन सा चाहिए होगा, एफ एस, ठीक है, रीड फाइल, ठीक है। रीड फाइल में हम क्या करते हैं, JSON file path, call back function, और कॉल बैक फंक्शन में क्या आता है, पहले आता है एरर और दूसरे में आता है डेटा, सही है। अच्छा, ये वाला जो हमारा रीड डेटा का फंक्शन बनेगा, क्योंकि ये F S dot read file जो है ये कॉल बैक है, कॉल बैक के अंदर हमें डेटा दे रहा है, तो यहाँ पे क्रिएट यूज़र कर में जब हम रीड डेटा करवाएंगे तो हमें वेट करना पड़ेगा डेटा का, ठीक है। यानी ये वाला सारा काम जो है वो एसिंक्रोनसली चलेगा, ठीक है। एसिंक्रोनस काम के लिए हम क्या करते हैं, एसिंक अवेट या लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कॉल बैक है इसलिए हमें यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा प्रॉमिस, ठीक है। प्रॉमिस कैसे बनाते हैं, न्यू प्रॉमिस बनाएंगे, इस प्रॉमिस के अंदर हम एक फंक्शन पास करते हैं और इस फंक्शन के अंदर हम सारे काम करवाते हैं। अच्छा, इस फंक्शन के अंदर अब यहाँ पे ये जो फंक्शन हमने दिया है इसमें दो पैरामीटर्स मिलते हैं, कौन-कौन से, रिजॉल्व और रिजेक्ट, ठीक है। तो अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास अगर कोई एरर आ गया है तो फिर क्या होगा, रिजेक्ट करवाऊँगा, ठीक है। और यहीं पे काम करता हूँ, रिटर्न भी करवा देता हूँ ताकि मुझे एल्स का केस ना बनाना सके, बनाना पड़े, मुझे यहीं से ही इसको आ, ये अगली लाइन पे ना जाए, ठीक है। यहाँ पे ये कर लेते हैं और इसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है हमारी उसमें हम क्या कर सकते हैं, रिजॉल्व, रिजॉल्व में क्या करवा देंगे, डेटा, ठीक है। लेकिन ये जो डेटा हमारे पास आ रहा होगा ये बाइनरी फॉर्म में होगा, तो इसको टू स्ट्रिंग और इस पूरे को हम क्या करेंगे, ठीक है, सही है भाई। जब इस टू स्ट्रिंग करवाएंगे तो सारा का सारा डेटा हमारे पास स्ट्रिंगीफाई के अंदर आ जाएगा, ठीक है, सॉरी स्ट्रिंग की फॉर्म में आ जाएगा, तो उसी को फिर हम पार्स करवा के ऑब्जेक्ट की फॉर्म में वापस मंगवा लेंगे। अच्छा, अब इसके साथ साथ ये जो क्रिएट यूज़र का फंक्शन है, ठीक है, ये क्योंकि प्रॉमिस है तो अब ये जो प्रॉमिस रीड डेटा का फंक्शन क्योंकि प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, इस रीड डेटा के फंक्शन के ऊपर हम अवेट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे जब भी कोई क्रिएट यूज़र हो रहा है तो क्रिएट यूज़र करने से पहले, अच्छा देखो ये रीड डेटा क्रिएट यूज़र के टाइम पे रीड डेटा करवाना क्यों ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि हम पहले वैलिडेट ये करेंगे कि यूज़र जिस ईमेल आईडी से साइनअप करने की कोशिश कर रहा है कहीं ऑलरेडी साइनअप हुआ हुआ तो नहीं है, ठीक है। अगर ऑलरेडी साइनअप है, हमारे डेटाबेस में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो फिर थोड़ी हम उसको दोबारा से साइनअप करने देंगे, ठीक है। इसलिए पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस फंक्शन को बनाएंगे एसिंक, ताकि हम इसके अंदर अवेट यूज़ कर सकें, और अवेट यूज़ करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे रीड डेटा, ठीक है, और इसको कर देते हैं कांस्टेंट यूज़र्स, यानी करंट यूज़र्स जितने भी होंगे वो हमारे अब इसमें आ जाएंगे रीड डेटा करने के बाद। ये यूज़र्स हमारे पास यहाँ पे आ गए। अब मैं इस यूज़र्स के अंदर चेक करवाना चाह रहा हूँ इस ईमेल के ऑलरेडी ये वाली ईमेल इन यूज़र्स के अंदर एग्जिस्ट करती है कि नहीं कर सकती करती, ठीक है। कैसे करवा सकता हूँ, इसके अंदर क्या पड़े हुए होंगे, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स पड़े हुए हैं यूज़र के अंदर, यूज़र्स के अंदर, है ना। तो एरे के ऊपर अगर हम चेक करवाना चाहें कि किसी ऑब्जेक्ट की किसी की के अंदर ये वाला डेटा है या नहीं, कैसे करवा सकते हैं, हम यहाँ पे फाइंड लगाएंगे, यूज़र्स डॉट फाइंड। अच्छा, अब यूज़र्स <clears throat> dot find के अंदर हमें क्या मिल जाएंगे, सारे यूज़र्स मिलेंगे, ठीक है। इसको हम एक एक करके यूज़र मिलेगा बेसिकली ना, तो इसको हम यू के नाम से ले रहे हैं क्योंकि यूज़र बार बार होगा तो फिर कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा, इसलिए u dot email triple equals to जो हमें ईमेल मिल रही है वो, अगर उससे रिलेटेड है तो जो कुछ भी अगर यहाँ पे कुछ मिला है तो ये उसको हमें ला के रिटर्न कर देगा, ठीक है।
सही है भाई। अब मुझे क्या चेक कराना है कि मैच के अंदर कुछ रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या चेक करा लूँगा, इफ़ मैच करने के ऊपर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से इसको एरर थ्रो करवाऊँगा, थ्रो। सही है भाई। अगर ये वाला काम मेरे पास मतलब मैच एच के अंदर मेरे पास फॉल्स आया है, ठीक है, यानी कुछ भी नहीं मिला मुझको, तो फिर मैं कौन से केस में आऊँगा, एल्स वाले केस में आ जाऊँगा। यानी यहाँ पे अब मैंने क्या करवाना है, डेटा को राइट करवाना है, ठीक है। राइट करवाने के लिए मेरे पास मैं ऑलमोस्ट इसी को कॉपी कर सकता हूँ, ठीक है। इसके पैरामीटर के अंदर मुझको डेटा मिल जाएगा, ठीक है। उसी डेटा को मैं क्या करूँगा, रीड फाइल की जगह पे राइट फाइल, ठीक है। और ये जो मेरे पास डेटा है इसको मैं क्या करूँगा, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई करके ये डेटा इसको यहाँ पे दे दूँगा। सही है भाई। बस इस बार रिजॉल्व के अंदर मुझे ये डेटा वगैरह ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए, मैं डायरेक्टली इसको एम्प्टी रिजॉल्व करवाऊँगा अगर एरर नहीं आया है तो। सही है, ये हो गई मेरी राइट की फंक्शनैलिटी। सही है भाई, क्लियर है। अच्छा, अब इसी राइट डेटा को भी हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, राइट डेटा के अंदर हमको कंप्लीट यूज़र्स देने पड़ेंगे, ठीक है, वरना फिर क्या होगा, यहाँ पे सारा का सारा ओवरराइट हो जाएगा। अगर हमने नए यूज़र के आने पे हमने दोबारा से राइट डेटा कॉल करवा दिया और सिर्फ नए यूज़र का डेटा दिया तो पुराना तो सारा ओवरराइट हो जाएगा ना। तो हमें नए पुराने यूज़र्स के अंदर पुराने यूज़र वाला जो एरे है उसमें अपना नया यूज़र एंटर करवा के उसके बाद फिर उसको डेटा पास करना पड़ेगा। तो राइट डेटा को पास करने से पहले हम एक काम करते हैं कि ये भी कर सकते हैं, या फिर हम ये अलग से ये बनाने के बजाय हम यहाँ पे एरे डिस्ट्रक्चरिंग भी यूज़ कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पे पहले डॉट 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 करके यूज़र्स निकाल लेंगे अपने, ठीक है, फिर आगे कॉमा लगा के हमें जो नई चीज़ ऐड करवानी है वो रख देंगे। नई चीज़ हमें क्या है, हमें एक यूज़र का ऑब्जेक्ट ऐड करवाना है उसके अंदर, ठीक है। उसमें क्या क्या होगा हमारे पास, ईमेल और पासवर्ड। लेकिन हमने यहाँ पे ऑथ में क्या क्या यूज़र ईमेल और पासवर्ड। अच्छा, अब यहाँ पे जब यूज़र ऐड हो रहा होगा, ठीक है, ऐड करते वक्त हमें एक चीज़ और चाहिए, वो क्या चाहिए, यूज़र की आईडी चाहिए जो कि यूनिक होनी चाहिए, ठीक है।
कैसे कर लें यूज़र, वो कर सकते हैं हम टाइम स्टैम्प से कर सकते हैं। कैसे करेंगे टाइम स्टैम्प से? डेट डॉट नाउ क्या करता है पता है? ये मिली सेकेंड्स ला के देता है आपको, ठीक है। 1970 से अब तक जितने भी मिली सेकेंड्स पास हो चुके हैं ये उसका डेटा ला के दे रहा होगा, ठीक है। तो ईमेल, पासवर्ड और यूज़र आईडी भी इसको देते हैं, ठीक है। तो इन्हीं कीज़ के बिहाफ पे यूज़र ईमेल की की के ऊपर ईमेल का डेटा आ जाएगा, पासवर्ड की की पे पासवर्ड का डेटा और यूज़र आईडी की की पे यूज़र का डेटा, ठीक है। अब ये कर दिया हमने, लेकिन राइट डेटा जो है ये भी क्योंकि एक प्रॉमिस है, इसको भी क्या करवाना पड़ेगा, अवेट, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ जो कि हमने मिस कर दी यहाँ पे वो ये कि जब भी आप एसिंक अवेट किसी भी चीज़ को करवाते हो जिसमें फेल होने के चांसेस हैं, यानी आपका कोई डेटा रिजेक्ट भी हो सकता है, तो उस टाइम पे हमेशा आप क्या करते हो, एसिंक अवेट को एक ट्राई कैच के ब्लॉक के अंदर रखते हो। तो एक ट्राई का ब्लॉक बना लेते हैं और ये सारा का सारा काम कहाँ आ जाएगा, ट्राई के ब्लॉक में, ठीक है। ताकि अगर कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम हमारे पास आ रही है, ठीक है, तो हम क्या करें, उसको डायरेक्टली कैच के वो उसमें आ जाए और वहाँ पे हम उसका जो एरर है वो गेट कर लें। एरर के ऊपर क्या करेंगे हम, फ़िलहाल अभी एरर के ऊपर हम सिंपली ये करते हैं कि जहाँ से भी ये फंक्शन कॉल हो रहा है उसी को वो एरर भेज देते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, थ्रो एरर, जो भी एरर हमारे पास आ रहा है उसको ये आगे थ्रो कर देगा, ठीक है, जहाँ से भी ये कॉल हो रहा है। अच्छा जी, ये चीज़ हो गई, यानी हमारी एक क्रिएट यूज़र की जो फंक्शनैलिटी है वो हो गई कंप्लीट यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वापस आएंगे अपने कंट्रोलर के अंदर और कंट्रोलर में हमने क्या करना है, बेसिकली कंट्रोलर में हमने कॉल करवाना है क्रिएट यूज़र को। क्रिएट यूज़र जो कि मॉडल्स में से हम गेट करेंगे, ठीक है, इसको कॉल करवाएंगे। इसको कौन कौन सी चीज़ें देनी है, हमने ईमेल पासवर्ड देना है। अच्छा, कुछ लोग ये, ये काम ऐसे भी करते हैं कि ये जो यूज़र आईडी जनरेट करवाई है उसको कंट्रोलर में जनरेट करवा दें, क्योंकि क्योंकि ये लॉजिक से रिलेटेड काम है। अगर आप चाहो तो इसको ऐसे भी करवा सकते हो कि ये जो यूज़र आईडी है इसको यहाँ से कर लो, उठा लो और इसको रख लो यहाँ पे। अच्छा जी, ये जो यूज़र आईडी है इसको हम क्या कर देंगे, अब मॉडल में अपने पास करवा देंगे और यहाँ पे यूज़र आईडी गेट कर लेंगे। ऐसे भी आप काम कर सकते हो उसको, ठीक है। अब <clears throat> कंट्रोलर क्या करेगा, कंट्रोलर करेगा कि भाई ये जो क्रिएट यूज़र वाली जो लॉजिक है इसको देखेगा, लेकिन इसको भी ट्राई कैच के ब्लॉक में, क्योंकि क्रिएट यूज़र भी एरर तो पास कर सकता है ना।
और क्रिएट यूज़र अगर कोई एरर थ्रो करता है तो वो कहाँ आ जाएगा, इसके कैच में। इसके अलावा क्रिएट यूज़र जो है ये भी एसिंक फंक्शन है, तो इसको हमने अवेट इसमें भी कॉल करवानी पड़ेगी क्रिएट यूज़र के लिए, और इस फंक्शन को क्या बनाना पड़ेगा, एसिंक। सही है भाई। अच्छा, इसको भी मैं ये कहता हूँ कि भाई अगर आपके पास कोई एरर आ रहा है तो आप भी जहाँ से कॉल हो रहे हो वहीं पे इस एरर को थ्रो करवा दो, ठीक है। अच्छा, इसको हमने कहाँ से कॉल करवाना है, अपने राउट्स से, जो हमारे पास राउट्स की फ़ाइल है ना, जो बेसिकली हमारे पास जो रिक्वेस्ट है वहाँ से हमने इस फंक्शन को कॉल करवाना है। तो ये क्रिएट यूज़र वगैरह करेगा। अच्छा, उसके बाद फिर हम आ रहे हैं वापस अपने राउट की फ़ाइल के ऊपर। राउट्स के अंदर जो हमारे पास और डॉट js है, अच्छा ये जो क्रिएट अ यूज़र हमने करवाया है ये साइन अप के टाइम पे कॉल होगा या लॉगिन साइन अप के टाइम पे? इसकी हमें नीड नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ। साइन अप में क्या कॉल हो रहा होगा, क्रिएट यूज़र कंट्रोलर्स वाला, ठीक है। और इसको हम क्या क्या देंगे, ईमेल और पासवर्ड हमने देना है, ठीक है। तो ईमेल और password request dot body dot email और request dot body dot password, ठीक है। <clears throat> जो कि हम जो भी हम रिक्वेस्ट से ले रहे हैं वो सारा हम यहाँ पे कॉल करेंगे। इस फंक्शन को भी हम एसिंक बना लेंगे जो हमारे राउट्स में है, ठीक है। और ये जो क्रिएट यूज़र का फंक्शन है इसको भी हम अवेट करवाएंगे, ठीक है। और साथ साथ यहाँ पे इसको भी हम रखेंगे ट्राई के ब्लॉक में, सही है, ताकि अगर ये जो क्रिएट यूज़र ने जो अगर कुछ मतलब आ, कोई एरर थ्रो किया है वहाँ से तो वो हमारे कैच के अंदर आ जाए और फिर हम उसी हिसाब से यूज़र को आ, क्या करवाएं कि उसको एरर रिस्पॉन्स करवा दें, ठीक है। अगर कोई भी एरर आ रहा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, रिस्पॉन्स डॉट सेंड एरर करवाएंगे, ठीक है। और सेंड करवाने से पहले हम ये भी करवा सकते हैं रिस्पॉन्स डॉट कोई स्टेटस वगैरह जो होता है ना रिक्वेस्ट का, वो भी हम यहाँ पे सेट करवा सकते हैं। और अगर ये सब कुछ सक्सेसफुली हो हो गया है तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे response dot send response dot status क्या हो जाएगा हमारा two hundred dot send यूज़र सक्सेसफुली क्रिएटेड, ठीक है। तो अब हमें बॉडी के अंदर क्या भेजना पड़ेगा, ईमेल और पासवर्ड। अच्छा, एक चीज़ हम ये चेक कर लेंगे, अगर हम जेसन रिक्वेस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पे बॉडी पार्सर के अंदर बॉडी पार्सर डॉट जेसन लाजमी होना चाहिए, वरना फिर हमारे पास जो जेसन रिक्वेस्ट होती हैं वो काम नहीं करेंगी, ठीक है। अच्छा, अब एक काम करते हैं, हम जल्दी से server अपना अप कर लेते हैं और फिर पोस्टमैन से रिक्वेस्ट करके देते हैं, देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ गई हमारे पास जो यूआरएल बनेगा वो क्या बनेगा, local host, local host colon three thousand, ठीक है। अच्छा, एक काम हमने नहीं किया, हमने ये नहीं किया, आप लोग बता भी नहीं रहे हो कि ये जो राउट्स है, इस राउट को हमने कहीं पे अपनी ऐप के अंदर डिफ़ाइन किया है? बताओ ना फिर ये कैसे चलेगा ऐप के अंदर डिफ़ाइन किए बगैर। हम यहाँ पे ऐप डॉट js के अंदर आते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे टू डू और फॉर्म बनाया था, उसी तरीके से हम क्या कर लेते हैं, एक और बना लेते हैं ऐप डॉट यूज़। इसकी जितनी भी रिक्वेस्ट आएंगी सारी आके मेरे पास आएंगी स्लैश ऑथ के ऊपर, और वो जाएंगी ऑथ पे, ठीक है। और ऑथ को मैं क्या कर लेता हूँ यहाँ पे स्लैश राउट स्लैश ऑथ, सही है भाई। अच्छा, अब मेरे पास जो यूआरएल बनेगा वो क्या बनेगा, local host three thousand slash auth slash. अभी मैं क्या करने जा रहा हूँ, ऑथ के जो मेरे राउट है मेरे पास, इसमें साइन अप का राउट मैंने बनाया ना, तो मैं क्या करूँगा slash auth slash sign up, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया। अब मेरे पास रिक्वेस्ट जो है वो है पोस्ट की, है ना, तो इसको मैं कर देता हूँ पोस्ट, और पोस्ट करने के बाद मैं आ रहा हूँ यहाँ पे बॉडी में, ठीक है। बॉडी में आ जाते हैं रॉ, और रॉ से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं जेसन, यानी हम जो डेटा भेजने वाले हैं वो किसमें भेजेंगे, जेसन में, ठीक है। अच्छा, अब ये जो जेसन के अंदर हम डेटा भेजेंगे, जैसे जेसन होती है उसी तरीके से क्या क्या फील्ड है हमारे पास, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में से क्या क्या निकाल लें हम, ईमेल और पासवर्ड निकाल लें ना। तो ईमेल में मैं रख देता रख देता हूँ test at the rate test dot com, और पासवर्ड की जो फील्ड है उसमें मेरे पास आएगा one two three four five six. सही है भाई, सही है। अब रिक्वेस्ट सेंड करके देखते हैं, रिक्वेस्ट हमारी सेंड हो गई, ये कह रहा है यूज़र सक्सेसफुली क्रिएटेड, ठीक है। इसको वेरीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपने पास जो यूज़र्स डॉट जेसन की फ़ाइल है, ये देखो हमारे पास यूज़र का डेटा भी आ गया, यूज़र आईडी भी जनरेट हो गई, सही है भाई, ये हमारा साइन अप वाला जो फ्लो है वो तकरीबन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। अभी बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर जो कि अभी हम आगे चलते चलते बेहतर करेंगे, लेकिन फ़िलहाल ये है कि हमारा एक नॉर्मल सा जो यूज़र है वो क्रिएट हो गया। सही है भाई। अच्छा, जैसे कि अब, अब हमने लॉगिन का फ़्लो बनाना है, तो लॉगिन के फ़्लो के लिए जैसे साइन अप के लिए हमने क्रिएट यूज़र बनाया था, लॉगिन के फ़्लो के लिए क्या करेंगे, जो मॉडल है मॉडल के अंदर फंक्शन किस नाम से बनेगा, फाइंड यूज़र बनेगा ना। ठीक है, मॉडल का काम क्या है, यूज़र फाइंड करके देना, फाइंड यूज़र। सही है। अच्छा, फाइंड यूज़र जब आपके पास बन जाएगा ना, आप ये वाली जो अपनी लॉजिक थी ना कि यूज़र ऑलरेडी क्रिएट कर रहा है, एग्जिस्ट करता है, ये आप, आप कंट्रोलर पे भी मूव कर, करवा सकते हो उसको। आप सिंपली फाइंड यूज़र से सारे यूज़र्स मंगवा लोगे और फिर चेक करोगे कि वो चीज़ एग्जिस्ट करती है। अच्छा, यहाँ पे ये क्या काम करेगा, ये बेसिकली सिर्फ यहाँ तक का काम करेगा। ठीक है, अगर कोई यूज़र मिल गया इसको तो ये क्या करेगा, सिंपली ये जो मैच्ड है इसको करवाएगा रिटर्न। ठीक है, और फ़िलहाल के लिए इसको अभी इतना ही रख, अगर वो मैच कर जाता है, जो भी यूज़र मैच करेगा उसको वो चीज़ मिल जाएगी। ठीक है, और एक काम हम ये भी करेंगे कि ये जो पासवर्ड और यूज़र आईडी वगैरह है ये इसको यहाँ पे नहीं मिलेगी, सिर्फ ईमेल के ज़रिए, ईमेल की बेस के ऊपर ये क्या करेगा, यूज़र को फाइंड करेगा। ठीक है, अब ये जो फाइंड यूज़र है ये वाला मेथड हमारा कहाँ से कॉल होगा, ठीक है, सही है, ईमेल की बिहाफ पे पहले ये क्या करवाएगा, ये यहाँ पे कॉल करवाएगा उसका फंक्शन, कौन सा वाला फंक्शन, क्या नाम रखा था हमने फंक्शन का, फाइंड यूज़र। ठीक है, और इसको हम क्या कर लेंगे, एक यूज़र के वेरिएबल के अंदर स्टोर करवा लेते हैं, constant user equals to find user, ठीक है। अच्छा, अब अगर ये यूज़र उसको मिल गया है, ठीक है, तो अब क्या होगा, पासवर्ड की कंपैरिजन होगा पासवर्ड का कि पासवर्ड यूज़र ने सही दिया या नहीं दिया। ठीक है, तो पासवर्ड के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो इफ़ कर लेते हैं, if user dot password triple equals to किसके बराबर होगा, पासवर्ड के, तो क्या होगा, हम यहाँ से रिटर्न करवा देंगे लॉगिन सक्सेसफुली, ठीक है। और अगर ये केस फॉल्स होता है, यानी यहाँ पे नहीं आता, तो फिर हम यहाँ पे नीचे से क्या रिटर्न करवा सकते हैं? ये नीचे रिटर्न क्यों करवा रहा हूँ मैं, एल्स के ब्लॉक में क्यों नहीं लेके जा रहा, पता है ना सबको? क्योंकि इफ़ वाला जो कंडीशन है अगर ये पास हो गई तो यहीं से रिटर्न हो जाएगा, वो सेकंड लाइन तक कभी भी पहुँचेगा ही नहीं, ठीक है। और अगर इफ़ वाली कंडीशन जो है वो फॉल्स होती है तो इस वाली लाइन पे नहीं जाएगा, यानी यहाँ पे रिटर्न नहीं हुआ, इसका मतलब ये है कि मेरी ये लॉजिक जो है वो फेल हो गई है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सही है भाई, रॉन्ग ईमेल आईडी या इनकरेक्ट ईमेल आईडी जो भी आप कहना चाहो इसको, ठीक है, वो कह दोगे इसको। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और भी है कि ये जो यूज़र मिलेगा या नहीं मिलेगा उसकी भी गारंटी नहीं है, क्योंकि यूज़र ने अगर गलत ईमेल डाल के लॉगिन कर रहा है तो यूज़र क्या आ जाएगा फिर हमारे पास, एम्प्टी आ जाएगा ना। तो हम ये करने से पहले हम ये भी चेक करेंगे कि इफ़ अगर यूज़र एग्जिस्ट कर भी रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। If user not not user इसलिए लगा दिया कि वो एब्सोल्यूट ट्रू या फॉल्स ही वैल्यू हो जाए, ठीक है। और उसके बाद फिर user dot password triple equals to password, सही है भाई। अच्छा, अब ये जो लॉगिन का फंक्शन है ये कहाँ से कॉल हो जाएगा हमारा? अच्छा, अब आप लोग सोच रहे होगे कि सर ये वाला जो आपने क्रिएट यूज़र का फंक्शन बनाया है, कंट्रोलर में भी बना रहे हैं, फिर हम मॉडल में भी बना रहे हैं, फिर हम राउट में भी बना रहे हैं, ये एक ही जगह पे क्यों नहीं कर लेते, तीन तीन अलग अलग जगह पे क्यों काम कर कर रहे हैं? आ रहा है ये सवाल, है ना? देखो फॉर एग्जांपल अभी जो हमारे पास क्रिएट यूज़र के अंदर काम हुआ है ना, बहुत छोटी सी लॉजिक्स हैं, लेकिन क्रिएट यूज़र के अंदर बाय वैसे जब आप किसी एप्लीकेशन पे काम करोगे तो क्रिएट यूज़र के अंदर बहुत सारे काम हो रहे होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसको अलग अलग रखा जाता है कि डेटाबेस से रिलेटेड जितनी भी लॉजिक्स हैं वो सारी कहाँ पे जाएंगी, मॉडल के अंदर, और बाकी लॉजिक्स जितनी भी हैं आपकी एपीआई से रिलेटेड वो सारी की सारी कहाँ पे आएंगी, वो आपके कंट्रोलर्स के अंदर आएंगी, ठीक है। और राउट्स तो बेसिकली सिंपली आपके एड्रेस बना रहे हो आप, ताकि आपकी रिक्वेस्ट उस जगह पे लैंड कर सके आपके node के server के ऊपर। <clears throat> जैसे कि ये जो यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड के अंदर हमने किया है, जो ईमेल बेसिकली कंपैरिजन हो रही होती है ना, चेक कर रहे होते हैं कि यूज़र की ऑलरेडी ईमेल एग्जिस्ट करती है कि नहीं, वो बेसिकली आपकी कंट्रोलर के अंदर कर रही होती है, ठीक है। फिर अगर आपके पास जो वैलिडेशन लगती है कि यूज़र का जो पासवर्ड है वो मिनिमम इतने कैरेक्टर्स का होना चाहिए, यूज़र का पासवर्ड स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, वो सारी की सारी कंडीशंस अभी हमने बनाई नहीं है, वो सारी कहाँ बनेंगी, कंट्रोलर्स के अंदर ही बनेंगी सब कंडीशंस। अच्छा, ये हो गया हमारे पास। अब हम जा रहे हैं वापस राउट्स के अंदर। राउट्स में हम लॉगिन के अंदर आ जाते हैं, इसमें भी वही ट्राई कैच लगेगा।
अच्छा, कैच के ऊपर तो सिंपली ये वाला ही काम हो जाएगा जो हम उसमें कर रहे थे। और ट्राई के अंदर क्या हो जाएगा, यही चीज़ होगी, बस यहाँ पे ये जो फंक्शन है ये चेंज हो जाएगा। फंक्शन क्या हो जाएगा हमारा, क्रिएट यूज़र की जगह क्या हो जाएगा, लॉगिन, ठीक है। अच्छा, अब यहीं से हम एक काम करते हैं, यहाँ पे क्रिएट करते हैं, ठीक है। इसी यूआरएल को कॉपी कर लेते हैं, एक नए टैब के अंदर यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे ऑथ की जगह हम क्या रखेंगे अब, साइन अप की जगह लॉगिन, ठीक है। लॉगिन को भी डेटा जो है वो ऑलमोस्ट इसी तरह का चाहिए, ईमेल पासवर्ड वगैरह, ठीक है। तो हम यहाँ पे आते हैं और बॉडी में आते हैं, रिक्वेस्ट हमारी होगी पोस्ट की, बॉडी में हमारे पास रॉ और टेक्स्ट से जेसन और ये करते हैं, ठीक है। अब हम, हम, अ, रिक्वेस्ट लॉगिन की सेंड कर रहे हैं, तो इसने हमें एम्प्टी ऑब्जेक्ट दे दिया है, और इसने एम्प्टी ऑब्जेक्ट हमें इसलिए दिया होगा क्योंकि हमारे पास ये जो लॉगिन का फंक्शन है ये अवेलेबल ही नहीं है। क्यों नहीं अवेलेबल, इंपोर्ट नहीं हुआ। अब लॉगिन की रिक्वेस्ट करते हैं तो ये हमें कह रहा है लॉगिन सक्सेसफुल, ठीक है। तो हमारा जो लॉगिन का मैकेनिज़्म है और, अ, साइन अप का मैकेनिज़्म है ये बन गया। लेकिन, अ, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए बनाया, अभी एक्चुअल रियल एप्लीकेशंस के अंदर आप इस तरीके से काम नहीं करते। अभी जो हमने लॉगिन साइन अप बनाया है इसके अंदर बहुत गलतियां हैं, बहुत सारी गलतियां हैं। सबसे पहली जो गलती है <clears throat> वो ये है कि मैं जाके किसी भी यूज़र का पासवर्ड देख सकता हूँ, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए। इसलिए नहीं होना चाहिए कि फॉर एग्जांपल मैंने अगर कोई एप्लीकेशन बनाई है या मेरी कंपनी है जिसकी कोई आ, क्या कहते हैं एप्लीकेशन चल रही है, या फेसबुक का कोई डेवलपर है, ठीक है, अगर उसके पास डेटाबेस का एक्सेस है तो वो जाके किसी भी यूज़र का पासवर्ड देख सकता है, उसकी आईडी लॉगिन कर सकता है, घर जाके कर सकता है ना, ठीक है। तो ये तो बड़ी ख़तरनाक बात है, है ना। चलो मैं ख़ुद बड़ा ईमानदार बंदा हूँ, लेकिन मेरे एम्प्लॉयज़ तो नहीं हो सकते ना, है ना। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कभी भी। डेटाबेस के अंदर आप पासवर्ड अपना शो नहीं करवाते, हमेशा पासवर्ड जो होता है वो आपका इनक्रिप्टेड फॉर्म के अंदर होता है। इनक्रिप्टेड फॉर्म का मतलब पता है क्या होता है? मतलब ये होता है कि एक्चुअल जो वैल्यू है ना वो आप नहीं सेव करवाओगे, उसकी इनक्रिप्टेड फॉर्म्स करवाओगे। फॉर एग्जांपल जैसे कि यहाँ पे इसका पासवर्ड है one two three four five six, तो one two three four five six नहीं रखोगे आप, आप हर कैरेक्टर को चेंज करोगे किसी स्पेसिफिक कोड वर्ड के साथ, ठीक है, जो कि बेसिकली कोई और एल्गोरिथम होगा उस वही पहचानता होगा उसको, और वही फिर उसको बाद में चेक करके बता सके कि ये पासवर्ड ठीक है या नहीं, सही है। तो इस काम के लिए जो यूज़ होता है हमारे पास, वो हमारे पास node के अंदर एक मॉड्यूल होता है ये हाँ अच्छा, तो इसको हम यूज़ करेंगे अपने पास। इसको यूज़ करने का सिंपल सा तरीका है कि N P M install B B script जो है वो आप कर लें अपने पास, और ये करने के बाद फिर आपके पास जो है वो आप किसी भी पासवर्ड को हैश करवा सकते हो, और हैश करवाने के बाद फिर आप उसको कंपेयर करवा सकते हो, ठीक है। बेसिकली हैश जो होगा पासवर्ड जो ये हैश करेगा उसके अंदर हमें कुछ चीज़ें इसको देनी पड़ती हैं, जैसे कि हम यहाँ पे जब भी हम हमारा यूज़र कोई भी यूज़र आएगा और साइन अप करेगा, एक तो मैं ये करूँ कि जो मेरे पुराने यूज़र्स हैं क्योंकि इनके अंदर पासवर्ड लिखा हुआ था इसको, इसलिए मैं क्या करूँगा इन सारे यूज़र्स को हटा के वापस इसको एम्प्टी एरे कर दूँगा, ठीक है। और ये करने के बाद अब मेरा यूज़र जहाँ पे भी ऐड हो रहा है, यूज़र मेरा कहाँ ऐड हो रहा है, क्रिएट यूज़र के अंदर, ठीक है। यहाँ पे मैं यूज़र को क्या दे रहा था, सिंपल पासवर्ड दे रहा था ना। पासवर्ड की जगह पे अब मैं उसको क्या दूंगा, अब मैं उसको हैश पासवर्ड दूंगा, ठीक है। ये आ गया मेरा पासवर्ड, ठीक है। अच्छा, अब ये जो B-Crypt डॉट हैश है ये मेरे ख्याल से आपके पास एसिंक अवेट के साथ भी चल जाता है, तो हम इसको करेंगे सिंपली अवेट, और ये सारी चीज़ें जो है वो हम हटा देते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसको दो चीज़ें हमने पास करनी है। एक तो हमारा जो मेन पासवर्ड है, ठीक है, जो यूज़र ने डाला है वो हम इसको दे देंगे, ठीक है, ताकि हमें डिक्रिप्ट करके पासवर्ड दे उसी की, उसी का। और वो जो पासवर्ड है इनक्रिप्टेड पासवर्ड कर सकते हैं उसको, ठीक है, या इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पासवर्ड की की के ऊपर हम क्या कर देंगे उसको इनक्रिप्टेड पासवर्ड, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर हमारे पास सेकंड वैल्यू जो है वो सॉल्ट है। सॉल्ट बेसिकली इस ये जो हैशिंग करेगा या इनक्रिप्ट करेगा उसको, ये आ, क्या करता है, ये उसके ऊपर राउंड्स चलाता है, ठीक है। यानी फॉर एग्जांपल एक बार उसको करेगा, आ, क्या कहते हैं, इनक्रिप्ट करेगा, फिर वो जो इनक्रिप्टेड वैल्यू होगी उसको दोबारा इनक्रिप्ट करेगा, ठीक है। इस तरीके से बार बार इनक्रिप्शन होती है ताकि इसको आ, कोई जो एल्गोरिथम्स है किसी भी तरह तरीके से अगर कोई मशीन वगैरह उस पर यूज़ करता है, ब्रूट फोर्सिंग होती है, बहुत सारे होते हैं, तो वो आ, क्या कहते हैं इनक्रिप्टेड जो चीज़ें होती हैं उसको डिक्रिप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप क्या कहते हैं ज़्यादा राउंड्स की अगर आप इसमें इनक्रिप्शन लगाते हो, जैसे फॉर एग्जांपल ट्वेल्व मैं इसमें वैल्यू पास कर रहा हूँ सॉल्ट की वैल्यू, ठीक है, तो ये क्या करेगा उसको बारह बार इनक्रिप्ट करेगा, ठीक है। पहले एक बार पासवर्ड को इनक्रिप्ट करेगा, फिर करेगा जो वैल्यू आएगी, फिर करेगा उसकी जो वैल्यू आएगी, फिर उसको फिर करेगा, इस तरीके से बारह बार करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू देने को तो आप कितनी भी दे सकते हो, लेकिन जितनी बार बड़ी वैल्यू आप दोगे उतना ही ज़्यादा इसको टाइम लगेगा उसको इनक्रिप्ट करने में, ठीक है। तो 12 की जो वैल्यू है ये बेसिकली एक आइडियल वैल्यू है। जो 12 नंबर है सॉल्ट का ये हर जगह पे दिया जाता है, कहीं पे 10 या कहीं पे 12 रखा जाता है। तो इसका मतलब ये होता है कि 12 जो है वो बेसिकली जल्दी हो भी जाता है आपके पास और ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू इनक्रिप्ट है, डिक्रिप्ट है ये, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा मतलब इसमें सिक्योरिटी आ जाती है 12 रखने के बाद। तो अब हम ये वाला काम करेंगे B-Crypt से। अब उसके बाद फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, B-Crypt को हमने रिक्वायर कर लिया और इसी B-Crypt को हम अब यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। B-Crypt हमारा इंस्टॉल हो गया है, यहाँ पे भी हमारे पास चेंजेस हो गई हैं। वापस आ रहे हैं हम पोस्टमैन के ऊपर, साइन अप पे आते हैं और साइन अप पे आने के बाद अब हम यहाँ पे दोबारा से इस यूज़र को क्रिएट कर रहे हैं। यूज़र क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब थोड़ा सा टाइम लगाया ना इसने, पहले से पहले फटाफट रिक्वेस्ट चल रही थी, ठीक है। तो ये आ, आते हैं हम वापस यहाँ पे और हमारी जो डेटा की फ़ाइल है यूज़र डॉट जेसन, तो ये हमारा ये पासवर्ड। तो ये जो इनक्रिप्टेड होती है, इनक्रिप्शन होती है, इसका एक जो है क्या कहते हैं फ़ायदा ये भी होता है कि अगर फॉर एग्जांपल कभी भी अगर आपकी कंपनी का डेटाबेस हैक हो जाता है तो अगर जो हैकर्स हैं उनके हाथ में अगर पासवर्ड्स लग गए, ठीक है, तो वो तो आपकी कंपनी ही गई पूरी, क्योंकि आपकी कंपनी के जितने भी यूज़र्स थे अब उनको दोबारा से वैलिडेट करना इम्पॉसिबल हो गया, ठीक है। आप उनको कैसे बोलोगे कि भाई आओ आके अपना पासवर्ड चेंज करो, क्योंकि वही पासवर्ड जो ओल्ड पासवर्ड उसका है वो तो यूज़ उसके पास भी है, हैकर के पास भी है, वो भी पासवर्ड चेंज कर सकता है किसी का भी, सही है। तो पासवर्ड जो है ना ये बहुत ख़ास चीज़ होती है, इसको हम कभी भी किसी के हाथ में जाने नहीं देते, ठीक है। इस वजह से अब हम काम करेंगे तो इस पर अब ये तो हो गया। अब अगर फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे आते हैं और लॉगिन पे आते हैं और लॉगिन पे आके इसको सेंड करते हैं, साइन इन करने की कोशिश करते हैं, तो ये कह रहा है रॉन्ग ईमेल आईडी और पासवर्ड। ये क्यों कह रहा है? क्योंकि पासवर्ड जो है हमारे पास इनक्रिप्टेड फॉर्म के अंदर है और कंपैरिजन किससे चल रही है, डिक्रिप्टेड वर्जन से, ठीक है। तो अब इसकी कंपैरिजन क्या होगी, अब इसकी कंपैरिजन ऐसा नहीं होगी कि हम पासवर्ड को खुद डिक्रिप्ट करें और उसके बाद कंपेयर करें, नहीं। अब क्या होगा, जो पासवर्ड आपने एक बार इनक्रिप्ट कर दिया ना, अब वो डिक्रिप्ट नहीं हो सकता, ठीक है। इवन कि आप खुद भी इसको डिक्रिप्ट नहीं कर सकते, कोई भी डिक्रिप्ट इसको नहीं कर सकता, सिर्फ अब ये पासवर्ड कंपेयर हो सकता है, ठीक है। यानी जो पुराना वाला जो आपने इनक्रिप्टेड जो पासवर्ड रखा है वो और आपका प्लेन टेक्स्ट, आप उसको B-Crypt के ज़रिए कंपेयर करवा सकते हो कि ये वैल्यू मैच कर रही है कि नहीं कर रही, यानी इनक्रिप्ट करवाने के बाद ये सेम उसी तरह का कुछ बनेगा या नहीं बनेगा, ठीक है। तो वो B-Crypt जो है वो हमें कंपेयर करवा के वो वैल्यू हमें बताएगा कि भाई हाँ ये कुछ इसी तरह का बन रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास जो वैल्यू होती है ये वाला फंक्शन होता है B-Crypt डॉट कंपेयर का, ठीक है।
तो कंपेयर के लिए हम आ रहे हैं कहाँ पे, लॉगिन के अंदर। अच्छा यहाँ पे आ, क्या कहते हैं, जो लॉगिन है हमारा वो कहाँ रखा हुआ है अभी, कंट्रोलर के अंदर रखा हुआ है ना, नहीं मॉडल के अंदर रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो password triple equals to password है, ये वाली कंडीशन जो है ये अब हमारी यहाँ नहीं चलेगी, ठीक है। पहले तो हम आएंगे आ, इस इफ़ के चेक के अंदर और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक तो हमारा यूज़र डॉट पासवर्ड है जो कि हमारा कौन सा है, जो कि डेटाबेस में रखा हुआ था, ठीक है, और एक वो पासवर्ड है जो कि यूज़र ने अभी हमें दिया है, तो वो हमारा प्लेन टेक्स्ट पासवर्ड है। तो B-Crypt के ज़रिए उसकी कंपैरिजन होगी, ठीक है, और B-Crypt का मॉड्यूल जो है वो यहाँ पे भी रिक्वायर्ड हो जाएगा हमें, ठीक है भाई। ये B-Crypt आ गया आपके पास। अब इसी B-Crypt के से हम कंपेयर करवा लेंगे और कंपेयर करवाने से पहले हम एक काम करेंगे, ये जो कंपेयर है ना इसका रिज़ल्ट जो है वो एक इसको आ, क्योंकि ये ऑलरेडी ये फंक्शन एसिंक है तो हम यहाँ पे अवेट लगा सकते हैं, ये भी एसिंक्रोनस फंक्शन बन जाएगा हमारा, और ये जो रिटर्न करेगा हमें, ये रिटर्न करेगा हमारा रिज़ल्ट, ठीक है। कुछ भी नाम दे सकते हो बेसिकली आप इसको। और अब हम क्या करेंगे, अब हम चेक करवाएंगे कि ये जो रिज़ल्ट है बेसिकली हमारा ये ट्रू है या फॉल्स। अगर रिज़ल्ट ट्रू है तो फिर क्या करेंगे हम, अच्छा एक काम ये भी कर सकते हैं कि यहाँ पे ये जो रिज़ल्ट है इसको हम यहाँ पे चेक करवा लें, ठीक है, कि उसमें ट्रू है या नहीं, ठीक है। लेकिन ये वाला जो फिर चेक है यूज़र वाला, ये बेकार हो जाएगा, ठीक है। इसको हम ये कर लेते हैं कि अगर हमारे पास एक चेक और लगा लेते हैं, बल्कि ये तो फॉल्स ही करेगा ना अगर यूज़र नहीं है तो। आम, कुछ इस तरह का काम कर सकते हैं हम यहाँ पे। अगर ये ट्रू होगा तो इसकी जो भी वैल्यू होगी वो यहाँ पे रिटर्न हो जाएगी, देखा था ना हमने एंड और ऑपरेटर्स में, ठीक है। तो फाइनल वैल्यू अगर ये ट्रूथ ही वैल्यू है तो फिर ये वाली फाइनल वैल्यू हमारी बन जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको कुछ इस तरह से भी कर सकते हैं और इसको क्या कहते हैं मेक श्योर करने के लिए कि वाकई वैल्यू हमारी वो है, ठीक है। तो अगर रिज़ल्ट मिल जाता है इसको तो फिर ये लॉगिन सक्सेसफुली, और अगर नहीं मिलता तो फिर रॉन्ग ईमेल और पासवर्ड। अब हमारे वापस लॉगिन के ऊपर और लॉगिन पे दोबारा से रिक्वेस्ट सेंड करते हैं तो अब हमारे पास आ गया लॉगिन सक्सेसफुली, यानी वो जो कंपेयर था उसने हमें ट्रू दे दिया। अगर हम इसको पासवर्ड गलत देते हैं कोई भी Two three four five six देते हैं, वन हटा देते हैं तो फिर रॉन्ग ईमेल आईडी और पासवर्ड, और इसको वैल्यू सही देते हैं लेकिन जो ईमेल एड्रेस है वो गलत दे देते हैं। टेस्ट वाला हमने उड़ा दिया था पहले, ठीक है। सेंड करते हैं तो अब भी हमारे पास एम्प्टी ऑब्जेक्ट आ रहा है। देख लेंगे उसको ये एम्प्टी ऑब्जेक्ट क्यों आ रहा है, एरर वगैरह। बेसिकली ये है कि हमारे पास सारी चीज़ें अब सही चल रही हैं। यार ये मैं थोड़ा सा मिक्सअप कर रहा हूँ इन चीज़ों को। बेसिकली आप सारी चीज़ें जितनी भी कराओगे ना, ये कंपैरिजन वगैरह ये सब कुछ ये आपका कंट्रोलर के अंदर ही होगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो बेसिकली ये जो लॉगिन है ना, ये हमारा कंट्रोलर के अंदर ही है, ठीक है। और ये जो हमने काम किया था मॉडल के अंदर, ये वाला शायद हमने ठीक नहीं किया। मॉडल को हमने यहाँ पे जो यूज़र डॉट js है, ठीक है, इसमें हमारे पास ये जो पासवर्ड हमने देना था ना, ये हमें पहले से इनक्रिप्ट करवा के देना था उसको, मतलब यानी कुछ इस तरह का होना चाहिए था। यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे नहीं आएगी बल्कि ये चीज़ आ जाएगी यहाँ पे हमारे पास क्रिएट यूज़र के टाइम पे, ठीक है। और ये पासवर्ड की जगह पे हम भेजेंगे इसको इनक्रिप्टेड पासवर्ड, ये इस तरीके से होना चाहिए था, ठीक है। तो एक बार दोबारा से यूज़र को साइन अप करवा के देख लेते हैं अब सही चल रहा है सब कुछ या नहीं। साइन अप में आ जाते हैं और अब हम साइन अप करवा रहे हैं टेस्ट यूज़र को, या टेस्ट टू कर लेते हैं इसको, सेंड करते हैं, यूज़र सक्सेसफुली क्रिएटेड, और उसी को अब लॉगिन करके देखते हैं, टेस्ट टू लॉगिन सक्सेसफुली, ठीक है भाई। अब सब, सब अब सही सही चल रहा है, ये हो गया। अब हमारे पास ऑलमोस्ट हमारा हमारा लास्ट टॉपिक है इसके अंदर, जो अभी तक हमने जितना भी काम किया है लॉगिन वाला, साइन अप वाला, ठीक है, उसमें आ, अब हम पहले ये करेंगे कि हम आ, एक, क्योंकि हम टोकन बेस्ड ऑथेंटिकेशन पे जा रहे हैं तो टोकन्स ऐड करवाएंगे, यानी यूज़र जब भी कोई लॉगिन करेगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, लॉगिन करने पे यूज़र को एक टोकन जनरेट करके देंगे और उस टोकन को यूज़र को क्या करना पड़ेगा, हर रिक्वेस्ट पे हमें देना पड़ेगा, ताकि हम उसी टोकन के बेस पे यूज़र को ये डिसाइड करेंगे कि डेटा इसको देना है या नहीं देना, ठीक है। तो वो टोकन कैसे जनरेट होगा, टोकन की जो जनरेशन होगी हमारे पास वो होगी, एक पैकेज है हमारे पास जेसन web टोकन के नाम से, ठीक है, उसके ज़रिए होगी, ठीक है। इसको JWT भी कहते हैं बहुत से लोग, ठीक है, जेसन web टोकन, ठीक है। JWT बहुत फेमस चीज़ है और ऑलमोस्ट अब आ, क्या कहते हैं हर जगह पे ही यूज़ हो रही है। तो इसका आप NPM का पैकेज उठा लो और इसके ज़रिए अब आप ऑथेंटिकेशन करवा सकते हो। जो आपके पास मोबाइल एप्लीकेशंस होती हैं, ठीक है, कहीं पे भी। अब पहले तो ये होता था कि पहले जेसन web टोकन जब तक नहीं आया था उस वक्त तक तो सेशन बेस्ड ऑथेंटिकेशन ही चलती थी, ठीक है, वो सेशन जाके आपके browser में स्टोर होता था। फिर जब मोबाइल एप्लीकेशंस वगैरह आई तो उसके अंदर मसले आने लग गए कि यार मोबाइल के अंदर सेशंस कहाँ पे स्टोर करवाएंगे एप्लीकेशंस के अंदर, क्योंकि सेशंस तो browser के अंदर स्टोर होते हैं, हो, डेटा सारा server पे होता है, लेकिन सेशन की जो आईडी होती है वो browser पे स्टोर होती है कुकीज़ के अंदर। तो इस वजह से फिर जो है ना कोई दूसरा मैकेनिज़्म आया और उस मैकेनिज़्म के लिए वो जो मैकेनिज़्म है उसको छोड़ के फिर हम जेसन web टोकन के ऊपर आ गए, ठीक है। तो ये जो हमारी रिएक्ट बेस्ड एप्लीकेशंस थी और एंगुलर वगैरह जितनी भी क्लाइंट साइड रेंडरिंग जो काम करवा रहे होते हैं वो सारे के सारे उसमें भी हमारा काम आसान हो गया जेसन web टोकन्स के ज़रिए। तो इंस्टॉल कर लेते हैं जेसन web टोकन, ठीक है, और इसको इसी की डॉक्यूमेंटेशन पे आ जाते हैं, इसको देखने, इसको इस्तेमाल करने के लिए कि इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। जेसन web टोकन को यूज़ करने के लिए आपको सिंपली इसको रिक्वायर करना है और कोई भी टोकन बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उस टोकन के अंदर जो डेटा रखना है वो देना पड़ेगा, ठीक है, और उसके लिए साइन का मेथड आपको कॉल करना पड़ेगा और एक आपके पास होती है सीक्रेट की, ठीक है, वो आपने इसको पास करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे इन्होंने प्राइवेट डॉट की है, उसके अंदर से फ़ाइल को रीड करके उसमें से उठा लिया। कुछ लोग ऐसा भी काम करते हैं, कुछ लोग जो है वो क्या कहते हैं, आ, आ, आपके पास node के अंदर इन्वायरमेंट वेरिएबल्स होते हैं, वो भी मैं बताता हूँ अभी आप लोगों को, उसके ज़रिए भी हम सीक्रेट कीज़ रख सकते हैं। अभी हम सीक्रेट की जो है वो बेसिकली अपने पास ऐसी रख के देखेंगे। अच्छा, यहाँ पे आप एल्गोरिथम्स भी बता सकते हो, उसके बाद मल्टीपल एल्गोरिथम्स हैं, लेकिन ये वाला जो एल्गोरिथम है आर एस शाह का, ये सबसे अच्छा चल रहा होता है, तो आ, लोग ज़्यादातर इसी को यूज़ कर रहे होते हैं शाह टू फिफ्टी सिक्स के नाम से। ये चीज़ हमें चाहिए होगी जब भी कंट्रोलर के अंदर हम ये वाला काम करेंगे। अम, अच्छा, JWT हमारे पास आ गया और JWT से टोकन जनरेट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो हमने हम करवा रहे थे लॉगिन यूज़र को, लॉगिन करवाते वक्त अगर हमें लॉगिन मिल गया यहाँ पे तो हम क्या करेंगे, साइन करवाएंगे और डेटा में क्या रखेंगे, डेटा में वो डेटा रखेंगे जिससे बाद में हम यूज़र को क्या करवा सकें, यूज़र को चेक कर सकें कि यूज़र जो है हमारा आ, कौन सा था। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं ईमेल रख दूं तो बाद में हमारे पास कोई भी रिक्वेस्ट आती है तो हमें बार ये नहीं चेक करना पड़ेगा, हम मुझे बेसिकली यूज़र की ईमेल ही मिल जाएगी उसी टोकन के बेस पे कि ये ये वाला यूज़र है, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद फिर ये जो सेकंड जो है ना, ये हमारे पास, ये हमारी सीक्रेट की है जो इन्होंने रखा हुआ है ना। उसके बाद फिर क्या कहते हैं, यहाँ पे जो सीक्रेट की है उसको पास करने का तरीका ये है कि आप सिंपली कोई कांस्टेंट वगैरह ले लो, ठीक है, उसमें भी रख सकते हो, प्रोसेस एनवायरनमेंट वेरिएबल के अंदर भी रख सकते हो। एनवायरनमेंट वेरिएबल वाला मैं बाद में आपको बताता हूँ। फ़िलहाल हम ये करते हैं कि हम कोई भी सीक्रेट की का एक वो बना लेते हैं। अच्छा, ये जो सीक्रेट की हम दे रहे हैं ना, ये हमें बाद में इसी को आ, क्या कहते हैं वेरीफाई करने के लिए, इसको डीकोड करने के लिए भी हमें रिक्वायर्ड होगी ये सीक्रेट की ना। तो हम इसको किसी ऐसी जगह पे स्टोर करेंगे ताकि हम हर जगह से इसको एक्सेस कर सकें, ठीक है। कहाँ से एक्सेस कर सकते हैं इसको, डेटा में रख दूँ। ये जो हमारे पास डेटा है इसमें न्यू फाइल बना लेते हैं और की बना लेते हैं, की डॉट जेसन, और हमारे पास जो सीक्रेट की होगी हमारी, या जेसन की जगह हम js फाइल भी बना सकते हैं, कांस्टेंट के तौर पे रख सकते हैं इसको, की डॉट js बना लेते हैं। और यहाँ पे सीक्रेट की एक सिंपल सी स्ट्रिंग होती है जिसके बिहाफ पे आप मतलब समझ लो ये एक, एक ताला है, एक ताले की चाबी है, ठीक है, जिसकी बिहाफ जिसके आपका टोकन बनेगा और इसी से आपका टोकन जो है वो वापस ओपन भी हो सकता है, ठीक है। ये सीक्रेट की बेसिकली आपने किसी को भी नहीं देनी होती, ये सिर्फ आ, क्या कहते हैं आपके पास ही रहेगी, ठीक है, आप ही को पता होगी। ये जो सीक्रेट की है इसको मैं क्या करूँगा, रिक्वायर करवा लूँगा, ठीक है। रिक्वायर करवा लिया मैंने डेटा की से और इसको पास कर दी। अब ये जो टोकन जनरेट हुआ है, ठीक है, यहाँ पे हम लगा सकते हैं अवेट, बल्कि ये जो है हमारे पास ये सिंक्रोनस है, ठीक है, तो इसमें अवेट की ज़रूरत नहीं है। आ, और ये जो टोकन हमारा जनरेट हुआ है इस टोकन को हम क्या करेंगे, बेसिकली रिस्पॉन्स डॉट सेंड कर देंगे अपने यूज़र को। बल्कि हम अभी कहाँ खड़े हुए हैं, कौन कंट्रोलर्स के अंदर खड़े हैं ना, तो यहाँ से रिस्पॉन्स थोड़ी कर सकते हैं हम। यहाँ से हम क्या करेंगे, सिंपली इस टोकन को रिटर्न करवा देंगे, एज एन ऑब्जेक्ट करवा देते हैं। और ये जो टोकन है बेसिकली जब ये यहाँ पे आएगा तो जो भी रिस्पॉन्स उसका यूज़र का आया है उसी के ज़रिए वो भी हो जाएगा। तो अब जब हम लॉगिन करेंगे यहाँ से तो हमें लॉगिन सक्सेसफुली के बजाय इसको हमें दे देना चाहिए हमारा टोकन, ठीक है। ये आ गया हमारा टोकन जनरेट हो गया, ठीक है भाई, ये हमारा टोकन जनरेट हो गया। अच्छा, ये जो टोकन होता है इसी टोकन के अंदर आपके पास और भी मल्टीपल वैल्यूज़ होती है, जैसे कि इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट पास कर सकते हो जो कि आप एक्सपायर्स इन के तौर पे होता है कि ये जो टोकन है आपका ये कितने टाइम तक के लिए वैलिड होगा, ठीक है। तो ज़्यादातर लोग जो है वो एक घंटे तक का ही टोकन रखते हैं कहीं पे भी जब टोकन बनाते हैं अपना, और हर घंटे जब नई कोई नई रिक्वेस्ट आती है तो नया टोकन जनरेट करवा रहे होते हैं और यूज़र को नया टोकन दे रहे होते हैं। तो यूज़र अगर एक घंटे तक अगर अपनी आ, कोई रिक्वेस्ट server के ऊपर नहीं भेज रहा है तो उसकी जो ऑथेंटिकेशन है वो एक्सपायर हो जाएगी, ठीक है, इस तरह भी होता है। तो ये जब हम ऐड करेंगे, अब ऐड करते हैं तो ये आ गया हमारा, ठीक है। अच्छा, <clears throat> अब ये टोकन तो हमें यहाँ पे इसने दे दिया, ठीक है। अब यूज़र जो है वो क्या कहते हैं लॉगिन करने पे इसने टोकन दिया है। अब मैं क्या चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ कि मेरे पास ये जो to do dot J S के अंदर हमने राउट्स बनाए थे ना बहुत सारे, to do dot J S हमारा कहाँ था, ऑथ के अंदर। फॉर एग्जांपल ये जो स्लैश था जिसमें ये रिस्पॉन्स डॉट रेंडर कर रहा है, ठीक है, एक काम करते हैं रेंडर की जगह हम इसको करवाते हैं रिस्पॉन्स डॉट सेंड, ठीक है, और सेंड में हम सिंपल टू डूज भेज रहे हैं इसको, सही है भाई। अब अगर मैं यहाँ पे एक नया टैब ओपन करूँ और हमारा राउट क्या बनेगा, गेट का राउट है स्लैश टू do slash, ठीक है, ये बनना चाहिए ना, सही है। टू डूज अभी हमारे पास एम्प्टी एरे आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसका मतलब है कि डेटा आ रहा है। अगर मैं चाह रहा हूँ कि ये जो राउट है मेरा ये यूज़र विदाउट लॉगिन एक्सेस ना कर सके, ठीक है, तो फिर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे अपनी ऑथेंटिकेशन ऐड करूँगा, ठीक है। ऑथेंटिकेशन ऐड करने के लिए आ, अच्छा देखो दो तरीके हैं। एक तो ये है कि जो आपकी पूरी की पूरी राउट्स की फ़ाइल है, इसमें जितने भी राउट्स हैं, जैसे to do dot J S है, इसमें जितने भी राउट्स हैं, अगर मुझे सब पे ही ऑथेंटिकेशन अप्लाई करनी है तो मैं क्या करूँगा, सिंपली ये जो मेरे पास ऐप डॉट जे एस की फ़ाइल है, इस ऐप डॉट जे एस के अंदर स्लैश टू do के अंदर मैं इस टू do को एक्सेस करने से पहले क्या करूँगा, एक मिडिल वेयर पास करूँगा इसको, ठीक है। इस मिडिल वेयर के अंदर क्या क्या चीज़ें आ रही होंगी मेरे पास, पता है ना आपको, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स नेक्स्ट, ठीक है। मैं इस वाले अगर यहाँ से नेक्स्ट हो रहा है तो ही ये एक्चुअल टू do में जाएगा, है ना, वरना फिर नहीं जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे ही चेक करवा दूँ इसी फंक्शन के अंदर कि यूज़र ऑथेंटिकेटेड है या नहीं है, तो फिर क्या होगा, मैं चेक कर सकता हूँ ना इस तरीके से। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे करूँ कि मैंने जो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी है, ठीक है, या फिर रिक्वेस्ट डॉट हेडर है, हेडर के अंदर मुझे टोकन चाहिए लाजमी, ठीक है, तो मैं यहाँ पे चेक करा सकता हूँ रिक्वेस्ट डॉट, अगर request dot header dot token exist करता है कहाँ पे रिक्वेस्ट के उसमें, तो फिर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे नेक्स्ट कॉल करवाऊँगा, ठीक है, वरना तो फिर मैं क्या कर दूँगा, एल्स के ब्लॉक के अंदर मैं करूँगा यहीं से ही रिस्पॉन्स करवा दूँगा, रिस्पॉन्स डॉट सेंड, ऑथेंटिकेशन फील्ड। सही है भाई, समझ में आ रही है बात मैंने क्या किया? अच्छा, हम ये भी तो कर सकते हैं कि अगर हमें इसी फंक्शन का मल्टीपल टाइम्स यूज़ है तो हम इस फंक्शन को किसी और फाइल में रख दें, कहीं से एक्सपोर्ट करवा लें, इंपोर्ट करवा लें। इससे एक तो ये फाइल भी आ, क्या कहते हैं गंदी होने से बचेगी और हमारा कोड भी थोड़ा सा मैनेज वे में आ जाएगा। तो इसको मैं कर रहा हूँ कंट्रोल एक्स। यहाँ पे मिडिल वेयर्स जितने भी होंगे आपकी एप्लीकेशन के लिए, उसके लिए आप एक मिडिल वेयर्स का फोल्डर बना सकते हो। मिडिल वेयर्स, मिडिल वेयर्स के अंदर मैं एक नई फाइल बना रहा हूँ। मेरा मिडिल वेयर ऑथ का है ना, ऑथ डॉट js, ये फंक्शन मैं यहाँ पे रख देता हूँ। ठीक है भाई, वेरीफाई रख देते हैं या कांस्टेंट की जगह इसको सीधा एक्सपोर्ट्स डॉट कर देते हैं। सही है भाई, ये जो एक्सपोर्ट्स डॉट वेरीफाई है ये हमारा कहाँ आ जाएगा, टू do के अंदर, verify from middleware slash auth. ठीक है, अब अगर देखा जाए तो मेरे पास ये जो टू do की रिक्वेस्ट जा रही थी, ये टू डूज इसको नहीं देने चाहिए। ठीक है, क्योंकि मैंने अभी हेडर भेजा इसको, वो हेडर टोकन वाला इसको मैंने नहीं भेजा, ऑथेंटिकेशन फील्ड। ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे आता हूँ हेडर्स में, और हेडर्स में मैं इसको सिंपली यहाँ पे एक नया हेडर कोई ऐड करता हूँ, सॉरी ये तो रिक्वेस्ट हेडर्स है, मैं उसमें जाऊँगा। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास एक नई की बन जाएगी। ठीक है, क्या नाम था, मैंने किस नाम से रखा था, टोकन। मैं कोई भी टोकन अभी कोई भी वैल्यू दे रहा हूँ उसको, ठीक है, A B C D something A S D F. ठीक है, तो यहाँ पे जो मेरी कंडीशन लगी हुई है वेरीफाई के अंदर, वो क्या रखी हुई है कि टोकन में भाई कुछ भी एग्जिस्ट करता है, यानी टोकन एग्जिस्ट करता है तो फिर क्या करो इसको, फिर नेक्स्ट करा दो। ठीक है, अब अगर मैं नेक्स्ट करता हूँ तो ऑथेंटिकेशन फील्ड, सॉरी क्यों token authentication field request dot headers, sorry. ठीक है भाई, अब आ गया है। और अगर ये टोकन वाली जो इसको मैं नहीं सेंड करूँ इसको, तो फिर ऑथेंटिकेशन फील्ड, कोई भी उल्टा सीधा टोकन भेज दें तो वो चल जाती है ना। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब वो जो हमारा JWT के ज़रिए टोकन जनरेट हुआ था उसको भेजेंगे। ठीक है, तो और उसी को JWT के ज़रिए वेरीफाई करेंगे कि ये वैलिड टोकन है भी कि नहीं। ठीक है, तो उसको वेरीफाई करने के लिए हमारे पास क्या है, हम यहाँ पे JWT dot sign का जैसे मेथड था उसी तरीके से हमारे पास JWT dot verify का मेथड है। ठीक है, इसको भी हमने क्या देना पड़ेगा, यहाँ पे हम चेक करेंगे J W T dot verify, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगी, सिक्योरिटी की, सॉरी सीक्रेट की थी। अच्छा, और टोकन की जगह पे क्या आएगा हमारा, रिक्वेस्ट डॉट जो यूज़र हेडर के अंदर टोकन भेज रहा है वो, ठीक है। और ये जो हमने JWT वाला काम किया था, कहाँ किया था, ये रहा, ठीक है। इसको हम करेंगे यहाँ मिडलवेयर्स में इंपोर्ट, ठीक है। अब ये जो डिकोडेड वैल्यू है हमारी, अगर कोई डिकोडेड वैल्यू हमें कुछ मिल जाती है, अच्छा इसके अंदर जो है ना हमारे पास हमें ये देना पड़ेगा फंक्शन, ठीक है, क्योंकि इसमें एरर भी आ सकता है, पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो हम इसको इस तरीके से करवाते हैं, ठीक है। अगर डिकोडेड है तो फिर हमारे पास डिकोडेड के अंदर हमने यूज़र में इनकोड करते वक्त टोकन जनरेट करवाते वक्त हमने ईमेल रखवाई थी, तो हमें यहाँ पे वापस से ईमेल ही मिल जाएगी। और उस ईमेल, अगर वो ईमेल अगर मिल जाती है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको नेक्स्ट करवा देंगे, ठीक है। और अगर वो चीज़ हमें नहीं मिलती, कोई भी यूज़र अगर कोई भी किसी किस्म का एरर आ रहा है, तो फिर हम क्या करेंगे, रिस्पॉन्स डॉट सेंड, और यहाँ से रिटर्न करवाएंगे ताकि वो न्यू लाइन में ना जाए। ये पूरा जो है वो अब हमारा हट जाएगा, ठीक है, इतना सा रह जाएगा बस, इसकी भी ज़रूरत नहीं है अब हमें। सही है भाई। यहाँ पे हमने क्या किया है, हमने J W T dot verify करवाया अपने जो हेडर्स के अंदर टोकन आ रहा है उसको सिक्योरिटी की की बेस के ऊपर, और उसके बाद फिर उसमें से देखा कि उसमें वैल्यू कुछ आ रही है। अगर एरर आ रहा है तो फिर सिंपली रिटर्न करवा दे response dot send authentication failed, और अगर एरर नहीं आ रहा तो हम पहले ईमेल चेक करेंगे उसमें क्या आ रही है और फिर नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो टोकन एक बन के आया था ये आ गया था टोकन बन के, ठीक है। इसी टोकन को मैं कर रहा हूँ कॉपी, ये JWT के ज़रिए टोकन बना हुआ था, ठीक है। इसको वापस आते हैं, पहले काम करते हैं कि इसको टोकन भेजते हैं फेक टोकन, ठीक है, देखते हैं क्या हो रहा है। तो ऑथेंटिकेशन फेल्ड आ रही है, और अगर मैं इसको एक्चुअल वैलिड टोकन जो इसने जनरेट किया था अगर वो देता हूँ इसको, अब सेंड करता हूँ तो ऑथेंटिकेशन फेल्ड क्यों आई है, मैं दोबारा से इसको जनरेट करता हूँ, नया टोकन जनरेट कर लेते हैं, और करने के बाद वापस आते हैं, मेरे ख्याल से ऐसे आएगा, ठीक है। तो अब हमारी वैल्यू ठीक आ रही है। अगर मैं इस टोकन के अंदर कुछ भी चेंज करता हूँ, लाइक अगर मैं ये 9 अगर हटा देता हूँ, एक टेक्स्ट हटा दूंगा तो मेरी ऑथेंटिकेशन फिर से फेल्ड, ठीक है। बात समझ में आ रही है? इस तरीके से फिर आप करते हो। अच्छा, ये जो अब ईमेल आपको मिली है, अगर एक काम करते हैं हम इसको, इसका जो यहाँ पे 9 था ना, ठीक है, ये करने के बाद इसको मिलनी चाहिए, यहाँ पे ईमेल मिलनी चाहिए। ठीक है, ये ईमेल इसको मिल रही है। अब ये जो ईमेल का डेटा मिल गया, ये आगे जितनी भी रिक्वेस्ट जा रही है उसमें मेरे काम आएगा। ठीक है, जो एक्चुअल रिक्वेस्ट है, अगर वहाँ पे मुझे यूज़र का डेटा निकालना है, ठीक है, कि कौन सा यूज़र रिक्वेस्ट कर रहा है, तो फिर मैं कैसे निकाल सकता हूँ, इसी डिकोडेड डॉट ईमेल को मैं क्या कर दूँगा, ऐसे कर सकता हूँ request dot user equals to decoded dot email. ठीक है, अब आगे जब वो नेक्स्ट कर रहा है, नेक्स्ट करके वो जिस भी रिक्वेस्ट में जा रहा है, फॉर एग्जांपल अगर यहाँ गेट में आ रहा है, यहाँ पे यहाँ पे गेट कर सकते हैं ना रिक्वेस्ट डॉट यूज़र को। ठीक है, उसी को सेंड करवाते हैं। यहाँ पे आप दोबारा से इसको आके रिक्वेस्ट करते हैं तो ई सर हो गया। ठीक है, यूज़र, तो अब टू डू के साथ साथ मेरा यूज़र एड्रेस भी आ रहा है उसके पास। हालांकि मैंने उसको यूज़र ईमेल अभी बताया नहीं है, मैं सिर्फ उसको अपना टोकन भेज रहा हूँ। उसी टोकन के बेस पे server को पता चल रहा है कि कौन सा यूज़र रिक्वेस्ट कर रहा है। ठीक है, अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे आता हूँ और ये जो टेस्ट टू है मेरा, इसकी जगह पे सिर्फ टेस्ट का एक साइन अप क्रिएट करता हूँ। इसने साइन अप कर दिया, यहाँ पे टेस्ट के ज़रिए लॉगिन करता हूँ, इसने लॉगिन कर दिया और मुझे नया टोकन दे दिया। ठीक है, अब यही टोकन जो है वो मैं पास करता हूँ अगर टू डूज़ को, तो अब ईमेल एड्रेस क्या आना चाहिए पता है? ठीक है भाई, उसी टेस्ट के बिहाफ पे इसने वेरीफाई कर लिया। तो अब कोई भी रिक्वेस्ट हो मेरी, वो अगर मैं ये टोकन पास ना करूँ, वो स्लैश टू डू की रिक्वेस्ट को कोई भी यूज़र नहीं देख सकता, उसके पास एरर आएगा जब तक कि वो मुझे वैलिड टोकन ना पास कर दे। इस तरीके से हम ऑथेंटिकेशन को अपने हैंडल कर रहे होते हैं।